नमस्कार दोस्तों, अब से पहले एक वीडियो में हमने बताया है कि mutual funds में आप किस तरह से इन्वेस्ट कर सकते हैं। आज के वीडियो में हम आपको बताएंगे कि mutual funds के अंदर जब आप SIP के थ्रू इन्वेस्ट करते हैं तो आपसे कौन सी ऐसी गलतियां हो जाती हैं जिनका लॉन्ग रन में आपकी SIP पर बहुत बुरा प्रभाव पड़ता है और आप जो सोचकर जो रिटर्न्स एक्सपेक्ट करके SIP लगाते हैं वो रिटर्न्स आपको मिल नहीं पाते। चलिए शुरू करते हैं। Mistake number 1, investing in SIP for a very short duration. अगर आप mutual funds के अंदर SIP कर रहे हैं और आपका टेन्योर है 2-3 साल का या 4 साल का, तो ये सबसे बड़ी गलती है। mutual funds जिसमें हम SIP के थ्रू इन्वेस्ट करते हैं, यानी सिस्टमेटिक इन्वेस्टमेंट प्लान के थ्रू इन्वेस्ट करते हैं, एक लॉन्ग ड्यूरेशन उसका होना ही चाहिए। लॉन्ग ड्यूरेशन जब हम कहते हैं तो कम से कम 10 साल का टेन्योर उसका होना चाहिए। 15 साल, 20 साल, 25 साल हो बहुत अच्छी बात है, लेकिन ऑन एन एवरेज उसको एक उतार चढ़ाव मार्केट के जो वॉलेटिलिटी है उसको हैंडल करने के लिए, उसके आउटपुट आपके तक पहुंचे उसके लिए उसको लगभग 7, 8, 10 साल का समय चाहिए। तो चाहे ज़रूरत के लिए या फिर आपको एक्सपेक्टेड रिटर्न्स नहीं मिल रहे हैं इसलिए आपने किसी भी कारणवश अपना पैसा 2 साल, 3 साल, 4 साल में अगर निकाल लिया, ये बहुत बड़ी गलती है। 2-3 साल के अंदर किसी भी SIP से आप बहुत ज़्यादा कोई रिटर्न्स की एक्सपेक्टेशन नहीं कर सकते। अनयूजुअल सर्कमस्टांसेस हर एक जगह होते हैं, यानी किसी ने अगर लॉकडाउन के अंदर इन्वेस्ट किया था, वो 2 साल बाद पैसा निकाल रहा है, नेचुरली उसको रिटर्न्स बहुत अच्छे मिले होंगे। लेकिन जनरल सिचुएशंस के अंदर 2-3 साल के लिए SIP लगाना कोई समझदारी का निर्णय नहीं है। Number 2, having heavy amount in SIP. अगर आप SIP के अंदर बहुत हैवी अमाउंट डाल रहे हैं, आपने कहीं पर भी और इन्वेस्ट नहीं कर रखा, टोटल अमाउंट आप SIP के अंदर डाल रहे हैं, उस समय आपकी फाइनेंशियल सर्कमस्टांसेस अच्छे हैं तो आप बहुत अच्छी हैंडसम अमाउंट SIP के अंदर डाल सकते हैं। लेकिन SIP बहुत लॉन्ग टर्म के लिए जाना चाहिए, 10 साल, 15 साल, 20 साल। तो इतने लंबे टेन्योर के लिए आपको ये पहले अंदाज़ा लगाना होगा कि क्या आप इतने लंबे टेन्योर के लिए अपने SIP का अमाउंट इतना लगातार दे पाएंगे, क्योंकि समय के साथ अगर आप अपने SIP के अमाउंट को घटाते हैं, उसकी जगह पर अगर आप एक रेगुलर कम अमाउंट इन्वेस्ट करते हैं वो बेहतर रहेगा। वो बेहतर तरीके से मार्केट के उतार चढ़ाव के साथ उस चीज़ को सेट कर पाएगा और आपको बेटर रिटर्न्स दे पाएगा। नंबर 3, जो इसके उलट है, having minimum amount of SIP.
अब SIP तो आप चाहे 100 रुपये महीने से लगा सकते हैं, 200 रुपये महीने से लगा सकते हैं, लेकिन ऐसा भी नहीं करना चाहिए। कुछ लोग बहुत डरते हैं कि इक्विटी मार्केट के अंदर इन्वेस्ट कर रहे हैं, आफ्टर ऑल तो पैसा शेयर्स में इन्वेस्ट हो रहा है हमारा, तो बहुत थोड़ी थोड़ी अमाउंट 500 रुपये महीना, 1000 रुपये महीना, जिसका तो टोटल फाइनेंशियल स्ट्रक्चर उतना ही है कि उसने 1000 रुपये महीना ही लगाना है, वहाँ तक तो ठीक है। लेकिन अगर आपकी कैपेसिटी है ज़्यादा पैसा इन्वेस्ट करने की, तो डेफिनेटली कम से कम रिकमेंडेड ये रहता है कि आपका जो टोटल सेविंग्स है, जितना आपने हर महीने कहीं इन्वेस्ट करना है या जो अमाउंट आपने हर साल कहीं भी इन्वेस्ट करना है, उसका 35 to 40% तो आपका SIP के अंदर जाना ही चाहिए। सेविंग स्कीम जो PPF हैं, सुकन्या समृद्धि अकाउंट है, FD है, सीनियर सिटीजन सेविंग स्कीम है, इन सब में आपको 7-8% से ज़्यादा नहीं रिटर्न्स आते हैं और 7-8% इंटरेस्ट जो आपको आता है वो इन्फ्लेशन उतना हर साल बढ़ जाता है। इसलिए 35-40% के लगभग आपका SIP जाना चाहिए, जहां से आप 15-20% की ग्रोथ एक्सपेक्ट कर सकते हैं। Number 4, having less diversification. चलिए, आपने SIP का अमाउंट भी अच्छा डिसाइड कर लिया, आपने 40% जितना आप हर महीने इन्वेस्ट करना चाहते हैं वो SIP भी लगा दिया, लेकिन आपने जब फंड चूज करते समय देखा कि कौन कौन से फंड्स अच्छा परफॉर्म करते आ रहे हैं, आपने कोई 1, 2, 3 फंड्स लिए और उनके अंदर इन्वेस्ट कर दिया। अब एग्जाम्पल के तौर पर मान लेते हैं आप 20,000 रुपये महीने के SIP लगाना चाहते हैं और आपने 10-10 हज़ार रुपये की दो फंड्स के अंदर इन्वेस्ट कर दिया। ये अच्छा निर्णय नहीं है। अगर आपने 20,000 रुपये महीना लगाना है, उदाहरण की अमाउंट है 20,000 रुपये महीना मान लीजिए आप लगाना चाहते हैं, तो आपको क्या करना चाहिए कि कम से कम 4-4 हज़ार रुपए के 5 तरह के फंड, आप उससे भी ज़्यादा कर सकते हैं, कम से कम 4-4 हज़ार रुपए के 5 तरह के फंड लगाइए और 20,000 रुपए अपना हर महीने इन्वेस्ट कीजिए, ताकि कोई एक फंड या कोई दो फंड मान लीजिए बहुत अच्छा परफॉर्म नहीं कर पा रहे हैं तो बाकी के 3 या 4 फंड उससे बेटर रिटर्न्स दे रहे हैं, तो ऑन एन एवरेज आपका SIP के रिटर्न आप 20% एक्सपेक्ट कर सकते हैं। लेकिन अगर आपने एक या दो ही फंड्स के अंदर इन्वेस्ट किया है और वो फंड या तो बहुत अच्छा परफॉर्म करेंगे, आपको 25-30% की भी रिटर्न दे सकते हैं, लेकिन अगर मान लीजिए वही फंड अच्छा परफॉर्म नहीं करते हैं तो उनको कवर करने के लिए आपके पास कोई ऑप्शन नहीं रहेगा। Cancelling SIP during market volatility. जब भी कोई माहौल मार्केट में ऐसा आता है कि मार्केट बहुत ज़्यादा डाउन चली जाती है, हमने देखा है लॉकडाउन के दिनों में जब लॉकडाउन स्टार्ट हुआ उस टाइम कितना बड़ा मार्केट में क्रैश आया था, उसके बाद जब यूक्रेन रशिया की वॉर शुरू हुई तब भी बहुत ज़्यादा मार्केट डाउन आया था। तो इस तरह के जब बड़े क्रैश आते हैं, मार्केट बहुत ज़्यादा एकदम से नीचे चली जाती है, तो अक्सर लोग घबरा कर कि ना जाने अब क्या होने वाला है, घबरा कर मार्केट से अपना पैसा निकाल लेते हैं, या तो जो SIP कर रहे हैं वो लोग SIP देना बंद कर देते हैं। ये सबसे ज़्यादा गलत निर्णय है। सही मायने में चाहे वो कोरोना की वजह से हो, चाहे किसी जंग की वजह से हो, चाहे नॉर्मल मार्केट सिचुएशंस की वजह से हो, किसी भी कारण से अगर मार्केट डाउन है तो वही सबसे सही समय होता है मार्केट के अंदर इन्वेस्ट करने का। चाहे आप डायरेक्ट मार्केट के अंदर इन्वेस्ट करें, चाहे आप SIP के थ्रू इन्वेस्ट करें, लेकिन जब सेंसेक्स और निफ्टी बहुत ज़्यादा डाउन है वो परफेक्ट टाइम है आपको SIP लगाने का। और इनफैक्ट जो लोग उस टाइम लगाते हैं उनको टॉप अप करना चाहिए, यानी कि एक्स्ट्रा अमाउंट और इन्वेस्ट करना चाहिए। अगर आप इस ऐसे समय में SIP को बंद कर देते हैं तो ये सबसे गलत निर्णय है, आपका कभी भी SIP average return आपको नहीं दे पाएगा। Reviewing SIP returns after very short intervals. आमतौर पर नए इन्वेस्टर्स के साथ होता क्या है, हमने SIP start किया, उसके बाद हम 2 महीने में देख रहे हैं फंड कहाँ परफॉर्म कर रहा है, मुझे कितने पैसे बच रहे हैं। फिर 2 महीने में, 3 महीने में, या फिर कई लोग डेली वॉच कर रहे हैं उसको, कई लोग वीकली वॉच कर रहे हैं। हम साल 6 महीने तक वॉच करते हैं, उसके बाद अगर देख रहे हैं कि इसमें तो मुझे कुछ लॉस हो रहा है या फिर इससे ज़्यादा तो मैं बैंक FD में भी अर्न कर सकता था। अगर आपकी सोच ऐसी है तो बिल्कुल आपको SIP नहीं लगाना चाहिए, लेकिन यहाँ आपकी सोच गलत है। SIP लगाने के बाद उसे कम से कम 4-5 साल का समय दीजिए। हाँ, आप फंड्स को कंपेयर कर सकते हैं, उस पर नज़र भी रखनी चाहिए, लेकिन फिर भी 4-5 साल का समय देना चाहिए। जो फंड बिल्कुल ही अगर आपको नेगेटिव जाता हुआ नज़र आ रहा है, हो सकता है आप उसको बंद कर दें और वो सही निर्णय भी हो, लेकिन अगर आपका फंड कुछ परफॉर्म कर रहा है, आपको लगातार 4-5 साल तक उसका वेट करना चाहिए। फिर भी अगर वो परफॉर्मेंस नहीं दे पा रहा है, उसका रिटर्न्स कुछ भी नहीं आ रहा, 10% रिटर्न भी नहीं है, आप उसको स्विच कर सकते हैं, लेकिन इससे पहले नहीं। बहुत ज़्यादा छोटे छोटे इंटरवल्स पर अपने प्रॉफिट्स को देखना, SIP को वॉच करना, ये कोई समझदारी नहीं है। Past performance versus NAV, NAV यानी कि नेट एसेट वैल्यू। हम जब भी अपने फंड्स का चुनाव करने लगते हैं, SIP आपने स्टार्ट करना है, फंड्स का चुनाव करना है, तो हम देखते हैं पास्ट क्या है, उस फंड का हिस्ट्री क्या है। आपका एजेंट भी आपको यही दिखाता है कि देखिए इसने 3 साल में इतना रिटर्न दिया है, देखिए इसने पिछले 2 साल में इतना रिटर्न दिया है। ये बिल्कुल गलत है। तब लॉकडाउन से लेके अब तक तो नेचुरली बहुत अच्छा ही रिटर्न दिया होगा। लॉकडाउन में किसी ने इन्वेस्ट किया है तो उसके अब तक तो पैसे डबल हो ही गए होंगे। लेकिन आपको देखना क्या है, कम से कम पिछले 5 से लेकर 7-8 साल तक उस फंड ने क्या परफॉर्मेंस दिया है। बेटर है कि आप उसका 10 साल का परफॉर्मेंस चेक करें। अगर ऑन एन एवरेज वो आपको 15% से ऊपर का रिटर्न दिखा रहा है, और होना तो चाहिए सही मायने में 20% का, अगर फिर भी आपको 15% से ऊपर का रिटर्न पिछले 10 सालों में वो फंड के हिस्ट्री बोलती है कि दिखा रहा है, तो ही उसके अंदर इन्वेस्ट करना चाहिए। लेकिन 1-2 साल के उसकी परफॉर्मेंस चाहे 40% का रिटर्न भी दिया हो, उसको देखकर आपको कभी भी इन्वेस्ट नहीं करना है। आमतौर पर जब आप SIP start करते हैं तो आप देखते हैं कि कौन से फंड की नैव कम है। किसी की नैव अगर 90 रुपये है, दूसरे की 200 रुपये है, तीसरे की 400 रुपये है, आप सस्ते नैव वाला फंड चूज कर लेते हैं। लेकिन इसमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता, हर कंपनी का अपना सिस्टम है, हर म्यूचुअल फंड हाउस का अपना सिस्टम है। किसी की नैव 90 है, किसी की 200 है, किसी की 400 है। इन चीज़ों की टेक्निकलिटी में आपको उलझने की ज़रूरत नहीं है। आपने सिर्फ इतना देखना है कि फंड का पिछले 7, 8, 10 साल का परफॉर्मेंस क्या है। Starting SIP at wrong time. आमतौर पर क्या होता है, जब मार्केट लगातार ऊपर जा रहा है, सेंसेक्स 50,000 से 52, 52 से 54, 54 से 55, 56, 60,000 सेंसेक्स, लगातार मार्केट ऊपर जा रहा है, तो हमें लगता है कि ये सेंसेक्स तो अभी 2 महीने में लाख रुपए तक टच कर जाएगा, ये सेंसेक्स 3 महीने के अंदर 1.5 लाख रुपए तक पहुंच जाएगा। और उस बुलिश मार्केट के अंदर आप इन्वेस्ट करते हैं, चाहे वो शेयर मार्केट हो चाहे वो SIP हो। अब जब मार्केट लगातार ऊपर जा रहा है, आपका मन करता है कि आप इन्वेस्ट करें, लेकिन ये सही निर्णय नहीं है, ना ही डायरेक्ट इन्वेस्ट करने का, ना ही SIP के थ्रू इन्वेस्ट करने का। आप वेट कीजिए, 15 दिन लगे, 1 महीना लगेगा या 2 महीने लगेंगे, मार्केट मौका ज़रूर देती है, मार्केट नीचे किसी ना किसी पॉइंट पर ज़रूर आती है। उस समय जब मार्केट डाउन है, जब बेरिश मार्केट है, वहां आपको इन्वेस्ट करना चाहिए। जब आपने एक डाउन मार्केट के अंदर इन्वेस्ट किया है, उसके 2-3 महीने में जब मार्केट सुधरती है, आपको पॉजिटिव रिजल्ट्स अपने फंड से मिलते हैं, दिखते हैं, तब आपका हौसला भी बना रहता है। साइकोलॉजिकली भी ये अच्छा रहेगा और फाइनेंशियली भी अच्छा रहेगा। वर्सेस ग्रोथ प्लान, दो तरह के फंड्स आप लगा सकते हैं। एक तो जिसमें आप डिविडेंड लगातार लेते रहेंगे अपने सेविंग्स अकाउंट के अंदर, दूसरे आप डिविडेंड को री इन्वेस्ट करते रहेंगे, यानी कि ग्रोथ प्लान। लेकिन अगर आप SIP कर रहे हैं तो ग्रोथ प्लान को लेना बेटर रहता है, तभी आपके एक्सपेक्टेड रिजल्ट्स आपको मिल पाते हैं। डिविडेंड जो प्लान है वो शेयर मार्केट के अंदर ठीक है, लेकिन अगर आप SIP कर रहे हैं तो डेफिनेटली आपको ग्रोथ प्लान के अंदर ही जाना चाहिए। डाइवर्सिफिकेशन का एक और मैटर है कि जब भी आप इन्वेस्ट कर रहे हैं, अगर तो आप एजेंट के थ्रू इन्वेस्ट करते हैं तो आपका एजेंट इतना समझदार होता ही है कि आपको large cap, mid cap, small cap, flexi cap, अलग अलग तरह के फंड्स दिलवा कर देगा, ताकि हर तरह की मार्केट वोलेटिलिटी को आप हैंडल कर सकें, आपका फंड हैंडल कर सके। लेकिन अगर आप खुद से स्टडी करके ऑनलाइन इन्वेस्ट कर रहे हैं तो आपको इन चारों तरह के फंड्स के अंदर इन्वेस्ट करना चाहिए। किसी भी एक सेक्टर के अंदर सिर्फ, यानी कि सिर्फ लार्ज कैप में ही आप इन्वेस्ट करें, सिर्फ मिड कैप में ही इन्वेस्ट करें, वो करना नहीं चाहिए। पैसे को बांट कर लगाएं, ज़्यादा से ज़्यादा नंबर ऑफ फंड्स हों, ज़्यादा से ज़्यादा उसमें वैरायटी हो कि मिड कैप हो, फ्लेक्सी कैप हो। डेट फंड्स के अंदर इन्वेस्ट करने से बचना चाहिए अगर आप 20-25% का रिटर्न एक्सपेक्ट कर रहे हैं। आमतौर पर होता क्या है कि हमने SIP लगा दिया, हमने उसको एजेंट को बोला कि हमें सेफ चाहिए, जहां पैसा सेफ हो वहां SIP लगाना हमारी, और वो लगा देता है डेट फंड्स के अंदर या फिर हाइब्रिड फंड्स के अंदर, जिसमें 80% मान लीजिए डेट फंड्स के अंदर लगा है, 20% इक्विटी में लगा है, तो डेट फंड्स का रिटर्न तो 7-8% ही आने वाला है, इक्विटी का रिटर्न आ सकता है 20%, 30%। लेकिन जब आपका टोटल अमाउंट केवल लगा ही 20% हुआ है इक्विटी मार्केट के अंदर, तो आप ग्रोथ कैसे पा सकते हैं? सेफ आप ज़रूर हो गए हैं 80% डेट फंड्स के अंदर इन्वेस्ट करके, लेकिन आप ग्रोथ नहीं पा सकते। आपके मन में क्लैरिटी होनी चाहिए कि आपको कितना पैसा डेट फंड में इन्वेस्ट करना है। बेटर है कि वो आप एफडीज के अंदर या लॉन्ग टर्म सेविंग स्कीम्स के अंदर इन्वेस्ट कीजिए, और जब आप SIP के थ्रू इन्वेस्ट कर रहे हैं तो 100% इक्विटी के अंदर आप जा सकते हैं। रिस्क है, लेकिन अगर आप बने रहते हैं, लंबे समय के लिए बने रहते हैं, तो 95% चांस यही होते हैं कि आपको 20% से ज़्यादा का रिटर्न SIP देती है। दोस्तों, ऐसे ही नॉलेजेबल वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आपके कोई सवाल हैं तो नीचे कमेंट बॉक्स में जाकर पूछ सकते हैं। different moods को देखने के लिए शुक्रिया। Thank you.